चलो भाई, तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना नया चैप्टर जिसका नाम है सेमीकंडक्टर। ठीक है भाई, देखो एक हमारे पास होता है कंडक्टर, एक होता है इंसुलेटर, ठीक है, और फिर एक बीच की कैटेगरी आती है हमारे पास सेमीकंडक्टर के बारे में। ठीक है, ये बात सब लोगों को पता होगा। तो देखो तुम लोगों को सबसे पहले मेटल्स के बारे में पता ही होगा कि ये हमेशा मेरे पास क्या होता है, good conductor of heat and electricity होते हैं। ठीक है, तो अब हमने क्या कर रखा है, हमने बहुत सारी चीजों को, जैसे कि मेटल्स हुआ, इंसुलेटर हुआ, ठीक है, और बोल सकते हो सेमीकंडक्टर, जो उनकी बीच की कैटेगरी है। तो कोई मुझे बता सकता है, जब मैंने तुम्हें करंट इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर पढ़ाया था तो मैंने तुम्हें एक चीज बताई थी रेजिस्टिविटी, और फिर मैंने बताया था रेजिस्टिविटी, विटी, तो विटी का उल्टा क्या होता है मेरे पास, क्या नहीं से Conductivity.
Conductivity.
तो इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे सबसे पहले सेमीकंडक्टर के बारे में डिस्कशन स्टार्ट करूं तो उससे पहले तुम्हें एक बात पता होनी चाहिए कि हमने जितने भी ये चीजें होती हैं तो हमने तीन चीजों में बेसिकली डिवाइड कर रखी है। एक होता है मेरे पास मेटल, ठीक है, फिर मेरे पास एक होता है इंसुलेटर, मेटल कंडक्टर होते हैं ऑफ कोर्स, और फिर मेरे पास इन दोनों के बीच में एक कैटेगरी लाई करती है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेमीकंडक्टर। तो मेरे पास ये तीन चीजें होती हैं, ठीक है। तो सेमीकंडक्टर का अपने आप में मतलब होता है controlled flow of electron. Conductor में तो बहुत ज्यादा फ्लो करता है, सबको पता है, ठीक है, और इंसुलेटर में तो करता ही नहीं है। तो इसलिए सेमीकंडक्टर में हमने क्या क्या चीजें अपनाई हैं कि it is the controlled flow of electron, controlled, तो हमें कंट्रोल करवाना है, ठीक है। तो अब अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे मेटल की, तो मेटल देखो, अब तुम्हें पता है कि जो मेरे पास कंडक्टिविटी होता है, कंडक्टिविटी को हम किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्या नहीं से सिग्मा।
Yes sir.
तो कंडक्टिविटी मेरे पास सिग्मा होती है, और तो कंडक्टिविटी का रिलेशन क्या होगा रेजिस्टिविटी के साथ, वन बाय रो हो जाएगा इनवर्सली।
Inverse.
तो conductivity is equal to the reciprocal of the resistivity, am I right everybody? तो ये मेरे पास है कंडक्टिविटी uh, और रेजिस्टिविटी के बीच में रिलेशन।
Yes.
तो देखो भाई, अगर मैं मेटल्स की बात करता हूँ तो मेटल्स में तुम लोगों को पता होगा बहुत अच्छे से कि दे हैव हाई रेजिस्टिविटी और लो रेजिस्टिविटी मेटल्स की। देखो मेटल्स की रेजिस्टिविटी कम होगी तो रेजिस्टिविटी कम होगी तो कंडक्टिविटी ज्यादा होगी या नहीं होगी, ठीक है।
Low. Yes. Yes sir.
तो, तो इसलिए हमें रेजिस्टिविटी के टर्म्स में बताना होता है। तो भाई कंडक्टिविटी के टर्म्स में बता सकते हो, दे हैव हाई कंडक्टिविटी। तो इसका मतलब मेटल्स में मैं क्या लिख सकता हूँ, अभी हम आते हैं सेमीकंडक्टर के ऊपर भी। सो फर्स्टली लिखेंगे हम they have very low resistivity, और very very sorry very low resistivity के बाद क्या आ जाएगा, वेरी हाई कंडक्टिविटी, ठीक है, एंड वेरी हाई कंडक्टिविटी।
ठीक है भाई, क्योंकि हमें ये रिलेशन पता है जो कि हमने चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ा था। अगर मैं इंसुलेटर की बात करता हूं तो इंसुलेटर के लिए क्या हो जाएगा resistivity? They have
Hi.
high resistivity. तो अगर रेजिस्टिविटी हाई हो जाएगी तो फिर ये, अच्छा रेजिस्टिविटी अगर किसी को याद हो, कोई है यहाँ पे ऐसा बच्चा जो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला बता दे ओम्स लॉ से जो हमने ड्राइव किया था? तरफदार, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला। अरे तुम कहाँ बैठे हो तरफदार, ऊपर बैठे हुए हो क्या छत पे? <laughs> अलग सा कुछ लग रहा है। अच्छा नीचे रखा हुआ है बहुत तुमने, ठीक है ठीक है, स्पाइडरमैन लग रहे थे तुम, ठीक है।
Yes sir.
तो अब मेरे पास तो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला जो होता है, कहना इसे M by N E square tau,
Yes sir.
ठीक है। सच में यही था, कुछ और था? Diksha, are you hundred percent sure?
याद नहीं है।
Yes sir यही था।
सोच लो एक बार, अगर ये गलत हुआ तो बहुत बड़ी कार्रवाई होगी, ध्यान रखना।
नहीं सर यही था।
यही था हंड्रेड परसेंट, ठीक है, M by N E square tau. क्यों? क्योंकि हमने कंपेयर किया था R is equal to rho L by A, तो जब कंपेयर करें तो रो मेरे पास क्या निकल के आया था, M by N E square tau. कुछ बच्चों की हालत दिख रही है यहाँ पे कितनी अच्छी है, बताओ। टॉप बच्चों की हालत ऐसी है तो बस पूछो ही मत कितने बच्चों की कैसी हालत होगी। दिख रहा है यहाँ पे कितना अच्छा रिजल्ट आने वाला है सब एकदम। ये कोरोना के टाइम पे जो सिलेबस कम हुआ है ना, सिलेबस कम होने के बाद भी अगर तुम्हारे नाइन्टी प्लस नहीं आए ना तो खुश होके मत आना, नीचे मुंह करके आना जब रिजल्ट आएगा, ठीक है, कि सर नाइन्टी प्लस ही आए हैं, ठीक है। ये सच बता रहा हूं मैं, उस टाइम में मैं हंसूंगा क्योंकि हमारा काम है, हम, हम सबके सुख में साथ देते हैं, लेकिन अंदर अंदर तुम लोग रिपेंट करना, ठीक है, कि सर नाइन्टी प्लस आया, देखो सिलेबस कम हो गया था, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो इसलिए अभी तुम्हारे पास टाइम है, अभी ऐसा ना करना पड़े तो अच्छे से पढ़ो। लास्ट का पोर्शन पूरा गायब है, डिब्बा गोल हो गया बिल्कुल एकदम। कुछ लोग तो यहाँ पे ऐसे होंगे जिनको पता ही नहीं ट्वेल्थ कब स्टार्ट हुई और हमने पढ़ा क्या अब तक, क्या तुझे आता है? लोग अपने आप से क्वेश्चन पूछते हैं, वही तेरे को आता है क्या ये सब? तो एकदम बहुत तेज आवाज आती है, नो। होता है ना ऐसा शायद, ठीक है, नहीं होता जिसके साथ, वो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब आते हैं सेमीकंडक्टर के पास। तो इसका ये क्या हो जाएगा फिर स्नेहा, इंसुलेटर की हाई रेजिस्टिविटी होती है तो फिर कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, वेरी लो। तुम बहुत दिनों बाद दिख रही हो मुझे स्नेहा, पता नहीं क्यों, या तुम आई बहुत दिनों बाद हो?
सर बहुत दिनों बाद आई हूँ।
अच्छा क्यों, कहाँ पे थे तुम?
घर पे।
अरे ये देखो कितनी अच्छी, कितना अच्छा रीजन है। तो घर पे तुम क्लास क्यों नहीं अटेंड कर रही थी? स्टेटस तो मैंने देखे थे दो तीन।
प्रैक्टिकल सब प्रैक्टिकल्स।
अच्छा, अरे यार प्रैक्टिकल्स की वजह से कभी भी क्लास मिस नहीं की जाती है। प्रैक्टिकल्स में मार्क्स मिलने हैं सबको, गारंटेड। यहाँ पे 90% से ज्यादा बच्चों को 30 में से 30 मिलने हैं और 10% बच्चों को 29 मिलने हैं। ऐसा भी हो सकता है 100%
सर अ, सर समझ में ये नहीं आ रहा कि इस समय जो प्रैक्टिकल्स हो रहे हैं उसका जो मार्क्स होंगे वो बोर्ड में तो लगेंगे नहीं।
सब ऐसी है स्कूल वालों का, अब मैं क्या बोलूं, रिकॉर्डिंग ऑन है, स्कूल वालों का बस ऐसी है, ठीक है। तो मैं कुछ बोल नहीं सकता ना, चीजें रिकॉर्ड में जाती हैं तो। ये सब कुछ नहीं है, अपना थियोरेटिकल पे ध्यान दो, प्रैक्टिकल से मार्क्स मिलेंगे मिलेंगे, हर कोई जानता है ये बात तो यार, ठीक है। तो इसलिए इनके जाल में मत फंसो, स्कूल वाले जाल बुनते हैं, आओ प्रैक्टिकल करें, तो तुम कह दो हाँ ठीक है करेंगे, लेकिन थ्योरी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। अब आते हैं सेमीकंडक्टर के ऊपर।
Okay sir.
तो सेमीकंडक्टर में मैंने बताया ये कंट्रोल फ्लो होता है, तो देखो इसकी ना रेजिस्टिविटी बीच बीच की होती है, ठीक है। तो अब रेजिस्टिविटी की अगर हम बात करते हैं तो इसका तुम्हें ना वो याद होना चाहिए कि कहाँ से कहाँ तक होती है। तो रेजिस्टिविटी की जो रेंज है सब बच्चे याद रखेंगे टेन की पावर माइनस फाइव से लेके टेन की पावर सिक्स तक ओम मीटर तक जाती है, ठीक है। तो ये जो मेरे पास रेंज है वो सबको याद रखनी है रेजिस्टिविटी की, टेन की पावर माइनस फाइव से लेके टेन की पावर सिक्स तक सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। ये रेजिस्टिविटी है ये। अच्छा, इंसुलेटर की रेजिस्टिविटी तो बहुत ही ज्यादा हाई है, तो अगर इंसुलेटर की रेजिस्टिविटी बहुत ही ज्यादा हाई है तो ये क्या होगी, टेन की पावर इलेवन से टेन की पावर नाइनटीन तक जाता है ओम मीटर। और मेटल्स का सबको पता ही होगा, तो मेटल्स की तो लो है, तो ये तो नेगेटिव रहनी चाहिए, मतलब नेगेटिव मतलब बहुत ही कम value, zero point zero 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 zero, तो ये टेन की पावर माइनस टू से लेके टेन की पावर माइनस एट तक, ठीक है, ओम मीटर। तो ये मेटल्स इंसुलेटर का बच्चे भूल जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सेमीकंडक्टर का किसी हाल में नहीं भूलना है, क्योंकि चैप्टर का नाम सेमीकंडक्टर है, ठीक है। एक बच्चा सेमीकंडक्टर का भूल गया, दोनों का याद है उसे मेटल इंसुलेटर, तो उसने लिख दिया इन दोनों के बीच का, ठीक है। टीचर कुछ लीनियंट होते हैं, वो मार्क्स दे देंगे, लेकिन तुम्हें एग्जैक्ट सेमीकंडक्टर का याद होना चाहिए, ठीक है भाई। तो सेमीकंडक्टर में हमें कंट्रोल्ड फ्लो ऑफ चार्जेस करवाना पड़ता है, जो हमारे कंट्रोल में होता है। तो समझ में आ गया भाई। तो सेमीकंडक्टर के बेसिस पे हम बहुत सारे डिवाइसेस पढ़ेंगे, तो हमारे कंट्रोल में वो चीजें होती हैं। अब सेमीकंडक्टर की रेजिस्टिविटी हमने देख ली है, तो इसका मतलब इसकी जो कंडक्टिविटी होगी वो कहना इसे मॉडरेट होगी। फिर कंडक्टर ना तो हाई होगी ना लो होगी, तो कंडक्टिविटी यहाँ पे मॉडरेट मानी जाएगी सेमीकंडक्टर की, ठीक है। यहाँ तक किसी को भी कोई दिक्कत है प्यारे प्यारे बच्चों?
No sir.
ठीक है।
No sir.
अच्छा, जब तुम इलेवेंथ क्लास में थे शायद मैंने तुम्हें एक चीज बताई थी जिसका नाम था बैंड थ्योरी। ये वो बैंड नहीं है जो तुमने बालों में लगा लेते हो कि बैंड थोड़ा सा ढीला हो गया, ठीक है। तो अब हमारे पास आ रही है बैंड थ्योरी। तो बैंड थ्योरी के अंदर दो टाइप के बैंड मैंने बताए थे, ठीक है। एक मेरे पास होता है वैलेंस बैंड और एक वैलेंस बैंड, और एक होता है conduction band, right. Shut up everybody. तो ये मैं, हाँ, तो वैलेंस बैंड होता है एक हमारे पास, ठीक है, और एक मेरे पास होता है कंडक्शन बैंड।
Balance.
तो अब ये वैलेंस बैंड और एक होता है कंडक्शन बैंड, तो ये दो टाइप के बैंड है। अब देखो कंडक्टिविटी कब आती है, पहले सर ध्यान से सुनना। देखो हर किसी का एक ही एम है कि हर किसी को ना कंडक्शन बैंड में पहुँचना है, तभी वो कंडक्टिविटी शो कर पाएगा। तो देखो मान लो अभी ना इलेक्ट्रॉन जो है वो वैलेंस बैंड में है, ठीक है, ये दो टाइप के बैंड होते हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन अभी वैलेंस बैंड में फंसे हुए हैं। अगर तुमने इसको, इन इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइटेड कर दिया, अगर तुमने इन इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट कर दिया, एक्साइट करके अगर ये कंडक्शन बैंड में इजीली पहुँच जाते हैं, अगर ये इजीली पहुँच जाते हैं तो इसका मतलब वो कंडक्टिविटी को शो करेंगे। लेकिन अगर तुमने वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन को एक्साइट किया और वो कंडक्शन बैंड तक पहुँच ही नहीं पाए इलेक्ट्रॉन्स, तो इसका मतलब वो क्या है, इंसुलेटर, ठीक है, क्योंकि वो पहुँच ही नहीं पाए कंडक्शन बैंड में तो कंडक्टिविटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। इसको इस तरीके से समझो, जैसे मान लो तुम्हारी फैमिली एकदम वेल सेटल्ड है, वेल सेटल्ड, ठीक है, एकदम आईएएस है तुम मॉम डैड, और अब तुम्हें भी वो आईएएस का पढ़ा रहे हैं, तो तुमको एक सपोर्ट मिल गया, ठीक है, तुम्हारी एजुकेशन एजुकेशन खूब अच्छे से करवाई उन्होंने, खूब अच्छे से इंस्टीट्यूट में पढ़ाया, ILC में पढ़ाया उन्होंने, ठीक है, कि अब तो बेटा आईएएस बनेगा, ठीक है। तो अब मुझे बताओ तुम्हें एक अच्छा वाला सपोर्ट मिला तो आने वाले टाइम में तुम्हारा फ्यूचर ब्राइट है, ऐसा समझा जा सकता है, अगर तुम कामचोर नहीं हो तो, अगर तुम केयरलेस नहीं हो तो, ठीक है, क्योंकि अपने एफर्ट सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसका मतलब तुम कंडक्शन बैंड में जाते ही कंडक्टिविटी दिखाओगे। लेकिन मान लो कि तुम, तुम्हें पढ़ाया खूब अच्छा जा रहा है, तुम वैलेंस बैंड में हो, तुम्हें एक्साइटेड किया जा रहा है, लेकिन तुम कंडक्शन बैंड में पहुँच ही नहीं पाए, क्योंकि लाइफ में बहुत सारी चीजें चलती है ना, बहुत सारी चीजों में तुम उलझ के रह गए। सोशल लाइफ होती है ना सबकी, सोशल लाइफ में सब उलझ के रह गए, क्योंकि कुछ लोगों के कभी मैसेज आता है फेसबुक पे, hello dear how are you, ठीक है, can you add me, add me dear, तो तुमने ऐड कर लिया उसे और फिर तुम कंडक्शन बैंड तक कभी पहुँच ही नहीं पाए। तो फिर क्या होगा, क्या कंडक्टिविटी आएगी? नहीं, तुम फिर बस एक इंसुलेटर बन के रह जाओगे।
No sir.
और इंसुलेटर की क्या वैल्यू होती है तुम जानते ही हो, वैसे तो बहुत वैल्यू होती है, करंट लगता है ना किसी को तो इंसुलेटर से मारा जाता है उसे ताकि वो छोड़ दे, बस इसी काम आओगे, हर दूसरे का फायदा करवाओगे, ठीक है। तो इंसुलेटर का क्या कंडक्शन बैंड में पहुंचेगा? नहीं पहुंचेगा।
No sir.
तो सारे बच्चे <coughs> लिखें on the basis of energy band, सारे बच्चे लिख लें on the basis of energy band, तो उसके नीचे लिखें ये, मतलब on the basis of energy band कर रहे हैं, बैंड थ्योरी बोलते हैं इसे। तो लिखना इनसाइड द क्रिस्टल, सारे बच्चे लिख लें, inside the crystal each outermost shell, inside the crystal each outermost shell electron Each outermost shell electron has a unique, has a unique position, has a unique position and no two electrons, and no two electrons have the same set of quantum state. ये शायद मैंने बताया भी था तुमको, एक कंक्लूजन प्रिंसिपल आया था पॉली का, याद है? क्वांटम नंबर थे चार, किसी भी इलेक्ट्रॉन्स के लिए चारों क्वांटम नंबर सेम हो ही नहीं सकते, एक ना एक तो पक्का अलग होगा, सबकी पोजीशन अलग होती है इसलिए।
Yes sir.
तो have no two electrons and no two electrons have the same set of quantum state.
Yes.
तो उसके बाद देखो because of this, because of this, एक मिनट मैंने बोलती because, because of this each electron has a different energy level. Each electron has a different energy level and this, अच्छा हाँ, because of this each electron has a different energy level. लिख लिया इतना? This different energy level is called energy band. This energy level, this energy level is called energy band. तो ये कितने टाइप के होते हैं एनर्जी बैंड फिर? तो ये दो टाइप के हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले नीचे लिखो वैलेंस बैंड, वैलेंस बैंड लिखो, the energy band, valence band में लिखना the energy band which includes the, which includes the, the energy band which includes the energy level of valence electron, which includes the energy level of valence electron. ठीक है, तो ये तो होता है valence bond, valence band, valence band. ठीक है, अब लिखना कंडक्शन बैंड में लिखो दी एनर्जी बैंड, कंडक्शन बैंड में लिखो, थोड़ा फास्ट लिखो, the energy band which includes the, the energy band which includes the higher energy level, which includes the higher energy level which may, which may or may not, क्योंकि वो कंडक्टर इंसुलेटर कुछ भी हो सकता है, which may or may not be occupied by electrons, फिर से बोल रहा हूँ, the energy band which include the higher energy band which may or may not be occupied by electrons is called conduction band. ठीक है, तो अब देखो इन दो, अब ये कंडक्शन बैंड ऊपर की साइड है, ये नहीं मेरा नीचे की साइड है, और ऐसे करके एनर्जी बढ़ रही है, मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी है ना वो इस तरीके से मेरे पास बढ़ रही है, ये एनर्जी ऐसे बढ़ती जाती है, मतलब कंडक्शन बैंड की एनर्जी हमेशा ज्यादा होती है, वैलेंस बैंड की एनर्जी हमेशा थोड़ी कम होती है। तो इन दोनों बैंड की एनर्जी अलग अलग होगी, इसकी लो एनर्जी है, इसकी हाई एनर्जी है, तो इन दोनों के बीच में ना एक एनर्जी गैप होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, एनर्जी बैंड गैप, जिसको हम फॉरबिडन गैप भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये जो इनके बीच का गैप है इसको हम क्या बोलते हैं, एनर्जी बैंड गैप। याद रहेगा सब बच्चों को। तो इसको हम क्या बोलते हैं, IG, sorry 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 EG, energy है ना, तो ईजी, ईजी का मतलब क्या होता है, एनर्जी गैप, तो इन दोनों के बीच का एनर्जी है। तो इस एनर्जी गैप को देखते हुए भी अब हम क्या करने वाले हैं, मेटल्स, नॉन मेटल्स और सेमीकंडक्टर को डिफरेंशिएट करने वाले हैं। तो अगर तुमसे कोई पूछ ले what do you mean by the मतलब एनर्जी गैप, तो क्या बोलोगे, the gap between the top of the valence band and the bottom of the conduction band, it is called the energy band gap. देखो वैलेंस बैंड का टॉप देख रहे हो, ये, ये वैलेंस बैंड का टॉप और ये कंडक्शन बैंड का बॉटम, ठीक है, तो ये इनके बीच का गैप है। तो सारे बच्चे लिख लें, the gap between the top of the valence band, top of the valence band and bottom of the conduction band is called the energy gap. Shreya, प्यारी प्यारी बच्ची, अरे बोल तो सकती हो श्रेया, चलो कोई बात नहीं। महक, हाँ, तो Mahak, what do you mean by the forbidden gap और the energy gap? Very good very good very good, बहुत अच्छी आवाज आ रही है, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही हमारे पास, ठीक है कोई बात नहीं। कृति तुम ही बता दो।
Sir, the gap between top of valence band and bottom of conduction band.
Yes, it is called energy gap, ठीक है भाई, वेरी गुड। तो ये बैंड थ्योरी का एक इंट्रोडक्शन था जो तुमने पढ़ लिया। अब आते हैं देखो इसी बैंड थ्योरी पे, अब हम आ रहे हैं मेटल्स। अच्छा, मेटल्स कंडक्टर होते हैं या इंसुलेटर?
कंडक्टर,
Conductors.
क्यों होते हैं मेटल्स कंडक्टर?
Free electron.
क्योंकि इनके लास्ट में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये लूज करना चाहते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, राइट, तो इसलिए इनको हम कंडक्टर बोलते हैं।
Electrons को yes.
एवरीबॉडी कुश, देखो सब बच्चों की वीडियो ऑफ है, सब बच्चों।
Yes sir.
ठीक है, तो मेटल्स हमारे पास क्या होता है, कंडक्टर होते हैं, राइट, लास्ट में इलेक्ट्रॉन फ्री होते हैं। अच्छा, अब तुम जरा एक बात बताओ, अभी हमने दो टाइप के, दो टाइप की चीजें पढ़ी, वैलेंस बैंड और एक होता है कंडक्शन बैंड। तो एनर्जी गैप, मान लो तुम्हारे मॉम डैड आईएएस हैं, ठीक है, अब तुम्हारे मॉम डैड का जुगाड़ है, मान लो कि एक सीट आप आईएएस बनवा सकते हैं, तो मॉम डैड किसको बनाएंगे? कहेंगे हमारे पड़ोस में एक लड़की है उसको, या पड़ोस में एक लड़का है ऐसी गवार सा, उसको बनाएंगे क्या आईएएस? नहीं भाई, अपने बेटों को बनाएंगे ना भाई, अपना बेटों को ही ले तो करते हैं हर कोई, ठीक है, तो इसलिए तो अपने बेटे को बनाएंगे वो।
नहीं।
तो मुझे एक बात बताओ, अब यहाँ पे बेटे को कोई, अ, स्ट्रगल करना पड़ा? कहते ना मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, <laughs> तो क्या को, कोई, कोई स्ट्रगल करना पड़ेगा क्या उसे?
नहीं सर।
नहीं करना पड़ेगा ना, वो क-, आया था ना शायद टीवी पे, मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, ठीक है,
अनन्या पांडे।
अनन्या
अनन्या पांडे।
हाँ ठीक है।
पांडे।
तो ये हमारे पास, हाँ हाँ श्रेया मैं जानता हूँ, ठीक है, तुमने भी किया है, कंट्रोल योरसेल्फ। तो ये हमारे पास, मैं जानता हूँ तुम बहुत पढ़ाई करती हो, ठीक है, नंबर भी आते हैं। तो अब देखो हमारे पास ये दो टाइप के बैंड है। अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये कंडक्टर है, सब कुछ एकदम वेल सेटल है, तो अगर ये कंडक्टर है मेरे पास, अरे वो तुम्हारा भाई है क्या तरफदार? <laughs> ठीक, एक बार इसे पास लाना। <laughs> चलो रहने दो, ठीक है। तो ये जो मेरे पास दो टाइप के बैंड होते हैं, तो अगर ये आपस में ओवरलैप कर रहे हैं, तो इनके बीच में जो गैप हुआ ये ज्यादा हुआ या बहुत कम हुआ? अगर ये भाई बहुत ही कम हुआ ना, कुछ होने के चांस ही नहीं है।
कम हुआ।
अरे अगर दोनों बैंड आपस में ओवरलैप कर रहे हैं तो बेटे को तो कुछ संघर्ष करने की जरूरत ही नहीं है। भाई मैंने क्या बोला था, एक्साइट होगा फिर वो वहां पे पहुंचना होता है। तुम, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है, वो तुम्हारे पास आ गए कि आप आईएएस बनोगे क्या बेटा, तुम्हारे घर पे आए हैं कि ठीक है बेटा जरा साइन कर दो यहाँ पे और कुछ नहीं करना, कल से आ जाना। वो कह रहे नहीं नहीं मैं आऊंगा नहीं, ऐसी बस बना दो बस। कह रहे ठीक है सर आप जैसा बोले आप, ठीक है, आज से आप आईएएस, हम पेट लगा के जा रहे हैं आपके घर के बाहर, ठीक है, ठोका पेटी करके चले गए, ठीक है, IAS of Noida and Greater Noida. वाह क्या बात है, कितना सही है, एकदम कुछ नहीं करा उसने और वो एंजॉय कर रहा है, मैगी खा रहा है, वो चाउमीन खा रहा है, मोमोज खा रहा है, ये मदामीज के मोमोज, ठीक है। तो इसका मतलब हाँ हाँ जो भी है चलो ठीक है, तो ये हमारे पास <laughs> ठीक है, तो देखो ये हमारे कंट्रोल योरसेल्फ कृति, ठीक है, पानी आ गया बट कंट्रोल करो, ठीक है।
मोमोज। खुलने के बाद।
तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास दो टाइप के बैंड हैं। अब तुम्हें पता है कि अगर ये दो टाइप के बैंड है तो ये आपस में क्या कर रहे हैं, ओवरलैप करेंगे। तो ये मेरे पास ये वाला जो बैंड है ये है कंडक्शन बैंड और ये वाला जो है ये है वैलेंस बैंड। बच्चे को कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी, सब उसके पास आ गए कि आप प्लीज जॉब कर लो, दो मिनट पांच मिनट कर लो बस, हमारा वो हो जाएगा फायदा, प्लीज कर लो, ठीक है। तो इसीलिए तो ये हमारे पास क्या है, तो कंडक्शन एकदम तेजी से आएगा। क्यों? क्योंकि कुछ जॉब करने की जरूरत नहीं है, कंपनी तुम्हारे पास आ रही है यार। यही होगा तुम्हारे साथ अगर अच्छा कॉलेज मिलेगा तो।
अगर अच्छे कॉलेज में जाओगे, इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो कंपनी आएँगी, प्लीज हमारे कंपनी में जॉब कर लीजिए आप, प्लीज प्लीज,
नहीं ऐसे प्लीज तो नहीं बोलेंगे, इतने भी हम लोग हैं नहीं टैलेंटेड।
ठीक है, मतलब <laughs> नहीं नहीं, आने वाले टाइम में बोलेंगे, तुम क्या हमें कम समझ रहे हो? ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जो कोडिंग बहुत अच्छी करते हैं, तरफदार है, देखो तरफदार मचाएगा, तरफदार कहेगा हम नहीं नहीं मैं नहीं करता, तो तू जाओ ऐसे, तुम आओ, हाँ तुम तुम्हारे में करूँगा नहीं नहीं नहीं, जब जब टैलेंट दिखता है तो टैलेंट के आगे प्लीज भी बोला जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
सर पर प्लीज कोई नहीं बोलता, खुद ही भागना पड़ेगा।
अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखो एकदम, सारे बच्चे ओवर कॉन्फिडेंट बच्चे हैं, कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, बिल्कुल जीरो कॉन्फिडेंस। अरे भाई होगा क्यों नहीं, अगर तुम्हारे अंदर टैलेंट है तो प्लीज ही बोला जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ थोड़ी है।
सर कुछ अचीव नहीं किया तो कैसे कॉन्फिडेंस आएगा?
<laughs> चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, everything will be alright Sneha, कोई बात नहीं, ठीक है, सब ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो तुम आजकल ये इनसे बात करा करो, श्रेया से बात करा करो रोज सुबह सुबह, ठीक है, ऐसा कॉन्फिडेंस आएगा जबरदस्त कि तुम पूछो मत, इतना अच्छा कॉन्फिडेंस देती है श्रेया, ठीक है। पहले मैं पढ़ा नहीं पाता था, मैं सच में मैं एकदम अटक जाता था पढ़ाते पढ़ाते। मैंने एक दिन श्रेया से बात करी, अब देखो मैं कैसे फ्लो एकदम फ्लोलेस पढ़ा देता हूँ, एकदम कुछ वो ही नहीं आता।
सर आप वो टिपिकल इंडियन एडवर्टाइजमेंट की तरह बोल रहे हो कि पहले मैं ये नहीं कर पाता था।
<laughs> चलो भाई ठीक है, तो ये श्रेया देख लो तुम्हारी बेइज्जती कर रही है, अब मैं क्या करूँ इसमें, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे वापस आते हैं, सारे बच्चे लिख लेंगे, आ, सारे बच्चे लिखें the conduction and the valence band, metals के अंदर लिखना, the conduction and the valence band overlap here, ये मतलब ना वेयर, बस यहीं पर ही, ठीक है, बदतमीज मत कर। तो ओवरलैप here, अरे आर्यन बतौरिया नहीं आ रहा यार बहुत दिनों से, कहाँ है आर्यन बतौरिया? यही बोलता था ना इस लैंग्वेज, इधर हेयर,
उसके प्री बोर्ड चल रहे हैं ना।
कृति।
ओ ओके, ये ए नाम से कौन आ रखा है फिर?
ओ।
ए ए पता नहीं कौन है ये। अभी रुक जाओ, तो मैं क्लास से बाहर निकालता हूँ। कौन हो तुम, आदित्य या आर्यन? कृति जरा पूछना इससे, मेरे को तो बताएगा नहीं।
मैं क्या पूछूँ सर?
पूछो ए तुम्हारा नाम क्या है? अरे पूछो। <laughs> अच्छा चैट करके पूछ रही हो? अरे हमारे सामने पूछ लो, कोई दिक्कत थोड़ी है। चलो कोई बात नहीं, एवरीथिंग will be alright, ठीक है। ए रुक जाओ, अभी तो मैं क्लास से बाहर निकालता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ओवर, तो क्या लिखा है सब बच्चों ने, the conduction and the valence band overlap with each other, ठीक है। और एनर्जी गैप कितना हो जाएगा, एनर्जी गैप
जीरो।
हीरो।
जीरो, ठीक है। तो लिखना energy gap is very low, energy gap energy, हाँ एनर्जी गैप एक एनर्जी होती है, तो एनर्जी गैप या gap energy is very low, ठीक है। तो जब एनर्जी कोई बीच में डिस्ट, कोई संघर्ष का वो ही नहीं है फेस, तो बस सब कुछ एकदम ठीक ठाक होगा। तो इसकी कंडक्टिविटी फिर अतुल क्या हो जाएगी, देखो इलेक्ट्रॉन जहाँ पे है तुरंत एकदम चले गए कंडक्शन बैंड में, कुछ एक्साइट होने की भी जरूरत नहीं पड़ी, सब कुछ वहीं पर ही है। तो बताओ इसकी कंडक्टिविटी हाई हो जाएगी या लो हो जाएगी अतुल?
अरे अतुल सो गए हो क्या? तुमसे ही पूछ रहा हूँ।
हाई हो
हाँ वेरी हाई हो जाएगी। तुम सो रहे हो ना, सच बताओ। ये कम्बल उतारो पहले तुम। ये कम्बल से नींद आती है मेरे भाई। ये कम्बल लोट के तुम बैठे हुए हो, ऐसा लगा बाबा रामदेव बैठे हमारे सामने कि चलो अनुलोम विलोम करते हैं, करो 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 सब बच्चे, ठीक। तो ये हमारे पास मेटल्स के बारे में, ठीक है। अब आते हैं हम अपना सेमीकंडक्टर। अच्छा सेमीकंडक्टर पढ़ने से पहले इंसुलेटर का पढ़ लो, ठीक रहता है, ठीक है ना। तो देखो भाई, अब अगर मेरे पास यहाँ पे इंसुलेटर की हम बात करते हैं तो सबको पता है। अब बताओ गैप बहुत ज्यादा होगा या बहुत कम?
बहुत ज्यादा।
बहुत ज्यादा, ठीक है।
बहुत ज्यादा।
जैसे मान लो श्रेया, श्रेया ने बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा हार्डवर्क किया, मान लो, मान करती है बेचारी, ठीक है, तो बहुत ज्यादा हार्डवर्क कर रही है, लेकिन एक्चुअली मान लो अब इसको क्या बनना है, इसको प्रधानमंत्री बनना है, कह रहे हैं बहुत हो गया मोदी जी का, अब अगले प्रधानमंत्री मैं ही बनूंगी, ठीक है। तो ये कंडक्शन बैंड है, ये प्रधानमंत्री वो है, कह रही है इंदिरा गांधी के बाद पहली लेडी मैं बनने वाली हूँ, ठीक है, super lady, super power girl, ठीक है। तो ये हमारे पास वैलेंस बैंड है, ठीक है, और ये मेरे पास कंडक्शन बैंड, ये बड़ा है, ठीक है, मैं सुना छोटा कैसे हो गया, कंडक्शन बैंड है। तो अब श्रेया बहुत कोशिश कर रही है, बहुत कोशिश कर रही है, कह रही है अच्छे दिन श्रेया लाने वाली है, तो लोग कह रहे हैं श्रेया श्रेया, लोग शोर मचा रहे हैं, लेकिन बेचारी पहुंच ही नहीं पा रही। पहला इलेक्शन हार गई, दूसरा इलेक्शन उसमें भी हार गई, और फिर तीसरा इलेक्शन लड़ा तो नोटा को ज्यादा वोट मिल गया, टोटल ओवरऑल नोटा के ज्यादा, नोटा के दस गुना ज्यादा है। तो फाइनली वहां तक पहुंच ही नहीं पा रही, मतलब बहुत हार्डवर्क कर रही है। तो इन्होंने कहा लेकिन मैं रुकूंगी नहीं, थकूंगी नहीं, ठीक है, कीप ट्राइंग। इसने कैसे बोला कीप ट्राई, ठीक है, तो एक ट्राई करती जाए तो फाइनली नहीं पहुंच पा रही है। तो बताओ कंडक्शन बैंड तक पहुंची क्या बेचारी? नहीं पहुंची, लेकिन लेकिन संघर्ष बहुत है, मैंने बहुत संघर्ष किया है, ठीक है।
नहीं।
तो इसीलिए फाइनली यहाँ पे ये कंडक्शन बैंड में नहीं जा पाई, कंडक्शन बैंड में नहीं जा पाई, तो कंडक्टिविटी आएगी क्या? बिल्कुल नहीं आएगी।
नो सर।
नो सर।
तो इसीलिए अब यहाँ पे एनर्जी गैप जो है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा या बहुत ही कम हो जाएगा?
बहुत ज्यादा।
बहुत ज्यादा।
ये जो एनर्जी गैप है ये थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज्यादा होता है, थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी काफी ज्यादा होता है हमारे पास, ठीक है। तो इतना ज्यादा एनर्जी गैप है इसलिए वो नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है भाई। किसी को भी कोई डाउट इसके अंदर? अतुल, प्यारे प्यारे बच्चे, अरे कंबल ओढ़ लो अगर ठंड लग रही है तो, ठीक है, मैं मजाक कर रहा था, ठीक है। तो ये एनर्जी गैप यहाँ पे, तो हमने मेटल कंडक्टर भी पढ़ लिया है और इंसुलेटर भी पढ़ लिया है। नेक्स्ट आ रहे हैं अब हमारे पास, यहाँ पे किसी को भी डाउट है तो कितने टाइप के बैंड होते हैं इसने यहाँ वैसे? एक स्ट्रेचेबल, एक नॉन स्ट्रेचेबल।
सर दो टाइप के। नहीं सर।
अच्छा अच्छा, कौन कौन सा? अच्छा, नाम क्या है उनके?
सर कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड।
वेरी गुड, ठीक है। तुमने इतना धीरे से बोला, मुझे ऐसा लगा कि तुम थोड़ा कंफ्यूज्ड हो, मुझे ऐसा थोड़ा सा लगा, ठीक है। एकदम कॉन्फिडेंस के साथ बोलो भाइयों बहनों, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड, वेरी गुड।
सर अब चिल्लाऊंगी नहीं घर में।
अब आते हैं अपने मेन स्ट्रक्चर पे जिसका नाम है सेमीकंडक्टर।
ठीक है, तो ये बैंड थ्योरी के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो सेमीकंडक्टर में अब तुम्हें क्या लगता है, देखो एक की तो बिल्कुल ही जीरो थी, और अगर थ्री से ज्यादा हो गया फिर तो वो इंसुलेटर हो जाएगा। तो ये कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए इसकी लिमिट बताओ, सोचो।
जीरो से थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
जीरो से थ्री।
जीरो से थ्री तक, थ्री से ज्यादा हो गया फिर तो वो इंसुलेटर में आ जाएगा। और जीरो मत बोलो, उसे लो लेके चलता है तो उसको लिखो ही मत, ठीक है, बस इतना बोल दो कि एनर्जी को कम तो कितना भी हो सकता है।
यस।
तो एनर्जी गैप कितने से कम होना चाहिए, थ्री इलेक्ट्रॉन से वोल्ट से कम का, ठीक है, और कम हो जाएगा तो ठीक है कंडक्टर बन जाएगा वो, तो कोई कंडीशन स्पेसिफाई नहीं करनी है। तो अब हमें क्या करना है, एक चीज का तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर मैं बनाऊंगा एक डायग्राम, ठीक है, तो यहाँ पे ज्यादा गैप मत देना, मतलब एक ये मान लो वैलेंस बैंड है तो कंडक्शन बैंड यहाँ पर है, ठीक है, तो ज्यादा गैप, मतलब ज्यादा गैप भी नहीं है और एकदम ओवरलैप भी नहीं कर रहा है। तो ये मेरे पास जो एनर्जी है वो थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की बोल सकते हो, ईजी जो है वो इस तरीके से है, ठीक है भाई। थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम की एनर्जी है, ये एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर भाई, बहुत सिंपल सा है। तो एक, अब एक चीज का तुम्हें एक चीज और ध्यान रखना, एग्जाम में आ गया था कि अगर मान लो तुम्हारे पास टेम्परेचर है और टेम्परेचर है जीरो केल्विन, जीरो केल्विन का मतलब कितना होता है, कितना सेल्सियस हो गया वो, जीरो केल्विन का मतलब कितना सेल्सियस हो गया,
वो माइनस टू सेवेंटी थ्री।
बिल्कुल। और माइनस टू सेवन थ्री पे क्या हमें बहुत गर्मी लगती है, एकदम हम सब ऐसे कहते हैं अरे बहुत गर्मी हो रही है, चलो चलो हवा करो, ऐसा है क्या कुछ?
नहीं।
भाई बहुत ठंड होती है, माइनस वन पे जान निकल जाती है, ठीक है। ऐसे वैसे मैंने ऐसे छोटे बच्चे देखे हैं, मतलब चलो छोड़ो, मतलब बहुत ही बुरी हालत हो जाती है, ठीक है, मैं क्या बोलूं। तो इसीलिए मतलब कुछ होता नहीं है, अगर तुमने कोई यहाँ पे चे-, चेन when है, को वो करते ना अप डाउन अप डाउन, मान लो किसी को लग गई इमरजेंसी, तो कुछ कर नहीं पाते फिर, क्योंकि होगा ही नहीं कुछ, जान निकल जाती है हाथों की, किसी और को बोलना पड़ता है कि प्लीज थोड़ा डाउन कर दो क्योंकि इमरजेंसी है। तो इसलिए बहुत बहुत ऐसी आदत हो जाती है, सीरियसली मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ऐसा होता है ठंड में कि तुम कोशिश करो कि मान लो यहीं पर ही है, कोई एकदम नीचे करना चाह रहा है, तुम कोशिश करो कि होगा ही नहीं, इतनी ज्यादा ठंड हो जाती है, ठीक है। तो इस, मैं ये मत सुनना कि मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ नॉर्मली क्या होता है, बायोलॉजी का टीचर हूँ मैं, इसलिए बच्चे बच्चे उल्टा से सोचते रहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये हमारे पास क्या है, तो अब जब माइनस टू सेवेंटी सेल्सियस पहुंच जाओगे प्यारे प्यारे बच्चों, मतलब जीरो केल्विन, जीरो केल्विन पे, तो जीरो केल्विन पे तो कोई किसी का भी साथ छोड़ दे भाई, भाई मान लो श्रेया और कृति हैं, ठीक है, चलो छोड़ो, जीरो केल्विन पे अच्छे से अच्छा इंसान बदल जाता है। तो इसीलिए कंडक्शन बैंड जो होता है ना इसमें, तो कंडक्शन बैंड काफी खाली हो जाता है। तो सेमी कंडक्टर भी किसकी तरह एक्ट करता है, इंसुलेटर की तरह करता है। किसी की हिम्मत, बहुत, बहुत ठंड, मान लो तुम नहाकर आ रहे हो सारे, ठीक है, नहाते हो नहीं वो अलग बात है, मान लो तुम सौ, सौ साल में एक बार नहाए या एक साल में एक बार नहाए, तो जब बहुत ठंड हो रही है, वो भी ठंड में नहाए हो, तो जब तुम नहा के आ रहे हो तो धीरे करके चलते हो, बहुत तेज चलते हो, कुछ बच्चे कह रहे हैं नहीं नॉर्मली चलते हैं, धीरे करके चलते हैं ताकि हवा ना लग जाए, ठीक है।
धीरे धीरे।
एकदम धीरे करके आओगे, कुछ हैं धीरे क्यों चल रहा है, कोई वो है, दुल्हन आ रही है क्या, क्या शट अप, ठीक है। दुल्हन आती है ना धीरे करके बेफालतू में, पता नहीं क्यों आती है धीरे करके, सारी सारी औरतें आती हैं उसके साथ में।
सर आप अपने टाइम देखना।
तो ठीक है, मैं उसे कहूँगा तेज चल, मतलब ये सब छोड़ो चलो।
हम्म।
तो ये हमारे पास देखो, हम तो फकीर आदमी है, ठीक है, झोला लेके चल पड़े। तो ये हमारे पास आ रहा है सेमीकंडक्टर के बारे में। तो जीरो केल्विन पे कंडक्शन बैंड में कोई नहीं जा सकता, अच्छे से अच्छा इंसान कंडक्शन बैंड में नहीं जा पाएगा। तो उस टाइम पे सेमीकंडक्टर भी क्या बन जाएगा फिर,
इंसुलेटर।
इंसुलेटर।
इंसुलेटर। ये एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। एट एब्सोल्यूट टेम्परेचर या बोलो जीरो केल्विन पे, तो जीरो केल्विन पे जो सेमीकंडक्टर है, सेमीकंडक्टर अपने इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में भेजता है, लेकिन कंडक्शन में मना कर देगा, कोई मत आओ, लॉकडाउन है सब, वहीं पर ही रहो जहां पे हो, ठीक है। तो सेमीकंडक्टर भी फिर क्या बन जाएगा, इंसुलेटर बन जाएगा। कुछ बच्चों को तो समझ ही नहीं आ रहा है सब हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है, बस उनको सुना है बीच बीच में कहानी आती है अच्छी अच्छी, हाँ वो सुनो, उसमें बड़ा मजा आता है, बाकी पता नहीं फिर एकदम बीच में क्या हो जाता है फिर। ऐसा भी है क्या कुछ लोगों का? अगर ऐसा है तो तुम बर्बाद हो चुके हो, ठीक। चलो, तो ये हमारे पास हुआ सेमीकंडक्टर के बारे में। तो भाई देखो इंट्रोडक्शन अब हमने पढ़ लिया है पूरा का पूरा। अब इसके बाद मुझे जरा बात बताओ, अपना आते हैं हम टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर पर। देखो ये ना एक्चुअली टॉपिक तुम्हारा सॉलिड स्टेट में भी था, लेकिन जो कि हटा दिया गया है, ठीक है, मेरे कहने से। तो टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर मेरे पास टू टाइप का होता है यूजुअली, ठीक है। तो अब एक तुमने सुना होगा शायद पी टाइप सेमीकंडक्टर और एक सुना होगा एन टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है।
यस.
तो ये पी टाइप और एन टाइप अभी हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहली बात देखो, कुछ सेमीकंडक्टर अभी मैं उस पर इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे बात करूंगा तो अभी हम वो भी पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कुछ सेमीकंडक्टर एलिमेंटल भी होते हैं, कुछ सेमीकंडक्टर कंपाउंड भी होते हैं, ठीक है। तो वो तो एग्जाम में इतना आता नहीं है कि एलिमेंट के फॉर्म, जैसे मान लो सिलिकॉन है, अगर वो अकेला है, जर्मेनियम अकेला है, तो उसे क्या बोलोगे, एलिमेंटल या कंपाउंड?
एलिमेंटल.
लेकिन मान लो कोई सीडीएस है, कैडमियम सल्फाइड है, गैलेनियम आर्सेनाइड है, अलग अलग टाइप के हैं, वो कंपाउंड टाइप के हो जाएंगे, ठीक है भाई, याद रहेगा, इसके अंदर किसी को दिक्कत तो नहीं है।
कंपाउंड.
अब आते हैं प्योरिटी के ऊपर। प्योरिटी के ऊपर तो सेमीकंडक्टर को हम प्योरिटी के ऊपर डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो सेमीकंडक्टर बेसिकली हम दो टाइप के लेते हैं, एक होता है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, एक होता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक का मतलब होता है एकदम प्योर, एकदम प्योर सॉल, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, पवित्र आत्मा, ठीक है। और एक होता है हमारे पास एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, खूब बदतमीज बच्ची या कुछ बदतमीज बच्चे उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, ठीक है, गाली देने बताओ, तो वो क्या हो जाएगा मेरे पास फिर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। लेकिन आजकल तो माहौल ही ऐसा है, ये टीवी वालों ने सब बच्चों को बिगाड़ दिया है। आजकल तो टीवी में खूब धड़ल्ले से पता नहीं क्या क्या आता रहता है, बताओ, किसी के कान से खून निकल जाए। एक दादी अम्मा देखने बैठ जाए तो दादी अम्मा तो ऐसे लुढ़क ले, कि भाई मैंने क्या देख लिया ये सब, बता। तो आजकल टीवी सीरीज ऐसी ऐसी आती है कि छोटा छोटा बच्चा बोलता है, बताओ, दादी का एक पोता था दो साल का, दो साल के बच्चे ने ऐसी बात बोली, दादी हो गई बस, फिर क्या बोला बताओ, जो आज तक मैंने कभी खुद नहीं सुना, ठीक है। तो आजकल बच्चे बिगड़ रहे हैं, क्या करें अब। और मॉम भी आजकल ऐसी हो गई है, बताओ मॉम प्रेग्नेंट है, वो ये सब चीजें देख रही है, तो छोटा बच्चा बचपन में सीख कर आ रहा है, उसका पहला वर्ड वही था, उल्टी सीधी बातें, ठीक है, माँ नहीं बोला उसने। तो ऐसी चीजें होती हैं आजकल, ट्रेंड खराब हो गया ना, क्या कर सकते हैं। इसलिए तो आजकल तुमने सुना होगा नेटफ्लिक्स को उसके अंडर कर दिया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। ये नेटफ्लिक्स के अंदर ऐसी चीजें भरी हुई हैं, पूछो मत। मतलब मेरे को तो बच्चे बताए थे, हम तो भैया नेटफ्लिक्स लेते ही नहीं है, बैन है हमारे घर में, तो ये नहीं करना, ठीक है।
हम्म।
तो देखो अब हम इंट्रिंसिक पे आते हैं, तो इंट्रिंसिक का मतलब होता है प्योर टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो प्योर टाइप का मतलब है इसके अंदर कोई भी इंप्योरिटी नहीं है, मतलब अगर अकेला ये 14 ग्रुप का कोई है तो वो 14 ग्रुप का ही है, उसको 13 ग्रुप से 15 ग्रुप से मतलब नहीं है। जैसे मान लो एक बच्ची है यहाँ पे, आ, कौन सी बच्ची लें, मान लो कृति है, कृति ने सोचा यार बोर्ड आ रहे हैं, अब जितनी दोस्ती होनी थी वो हो चुकी है, ठीक है, ये साथ में तो रहेंगी, या मान लो वो तो डीडीयू भाग जाएगी, दीक्षा को पता नहीं, दीक्षा तो इंजीनियरिंग करेगी, मेरे को भी करनी है लेकिन मैं कहीं और से करूंगी, साउथ से करूंगी मैं, साउथ का कल्चर बहुत अच्छा है, मान लो डोसा मुझे बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो कृति ने सोचा कि चलो अब इन सबसे ना देखो भाई अब तो बोर्ड आ रहा है तो इनसे नाता तोड़ दो, ठीक है, ये रिश्ते नाते तोड़ दूं, ठीक है, वो आता है ना एक सॉन्ग। तो फाइनली इसने सबके रिश्ता तोड़ दिया, अब ये अकेली है, अपने आप में पढ़ाई कर रही है, इसको किसी से कोई मतलब नहीं है। हम शीला के बारे में बात करते हैं, ये रिएक्शन ही नहीं देती, चुपचाप रहती है, हेलो यस, तो एकदम चुपचाप, किसी से बात नहीं करनी। तो इसका मतलब ये क्या माना जाएगा, प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, एकदम अपने लक्ष्य को भेदने के लिए तैयार, ठीक है, तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। लेकिन मान लो श्रेया की बात करते हैं, श्रेया रोज सुबह उठ के दीक्षा से बात करती है, रोज रात को सोने से पहले एक बार कृति से बात करती है, और कभी कभी अनन्या से, स्नेहा से, एक बार अतुल को कॉल मिला दिया कि अतुल और क्या चल रहा है, तो कह रहे हैं तुम कौन, तुम कौन हो भाई, तो इन्होंने बोला अरे मैं श्रेया क्लास वाली, मैंने कहा चल, <laughs> मैंने फोन काट दिया। तो, तो इसका मतलब अब इतने लोगों से अगर तुम बात करो तो ये क्या हो जाएगा, फिर ये एक्सट्रिंसिक हो जाएगा। तो मैं अपनी पढ़ाई के साथ साथ बहुत लोगों से मतलब है, सबको तुम कॉल घुमा रहे हो, ठीक है। तो ये क्या है मेरे पास, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, ठीक है भाई। तो जब अपने साथ साथ किसी और तुम्हें किसी और से भी मतलब होता है, कुछ बताएगा, तो वो एक्सट्रिंसिक माना जाता है। लेकिन जब तुम्हें सिर्फ अपने आप से मतलब है तो वो इंट्रिंसिक, ठीक है भाई। नहीं आ रहा कुछ समझ, बहुत टफ टॉपिक है ना ये। अरे एग्जाम्पल मत देकर आ जाना ये अपने वाला, मैं मारेगी पकड़ के, नंबर कट जाएंगे। ये सिर्फ समझाने के लिए मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखो अब ना सेमीकंडक्टर का मैं एक बार बता देता हूँ। इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जहां पे इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, मान लो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ से अब इलेक्ट्रॉन कहीं और चला गया, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की एब्सेंस को दिखाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, होल।
ठीक है, जिसको तुम प्रोटॉन मान सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दो लोगों के बीच की बात, मतलब दो लोगों की बात हो रही है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है और एक है होल। तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है और होल जो होता है वो पॉजिटिव होता है। और वो एक्चुअली होल रियल में एग्जिस्ट करता ही नहीं है, होल एक तरह से दिखाता है कि वहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है। अब ज्यादा उल्टा सीधा मत सोचना कि अरे तो ऐसे तो हर जगह पे फिर होल ही होंगे क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाते रहते हैं, तो इतना ज्यादा नहीं सोचना है कुछ भी, ठीक है। बस सेमीकंडक्टर के अंदर अगर इलेक्ट्रॉन का एब्सेंट है जहाँ से वो डिस्प्लेस हुआ है तो वहाँ पे फिर होल होगा। तो होल एक तरह से प्रोटॉन की तरह समझो और एक इलेक्ट्रॉन जो कि, इलेक्ट्रॉन को तो इलेक्ट्रॉन ही समझोगे, ठीक है भाई। तो इंट्रिंसिक है, कोई इंप्योरिटी नहीं है, तो इसका मतलब इसके अंदर जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही नंबर ऑफ होल भी होते हैं। एकदम सब चीज एकदम क्लियर करके चल रही है कि मुझे तो कंप्यूटर साइंस लेनी है, साउथ में वाला कॉलेज है वहाँ से करनी है, और कोई ताकत मुझे रोक नहीं सकती, और मुझे और हाँ वीआईटी से करनी है, और मुझे इन सबसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है।
VIT.
बस मुझे पढ़ाई करनी है और मुझे अपने लक्ष्य को भेदना है एकदम, ठीक है, कृति की पावर, ठीक है, शट अप एवरीबॉडी। तो ये इंट्रिंसिक हुआ, ठीक है, इक्वल इक्वल है हर चीज, कोई अनइक्वल नहीं, कोई डिस्टर्बेंस नहीं। तो सारे बच्चे लिख लेंगे इन these semiconductor, intrinsic के अंदर लिखें, in these semiconductor due to the thermal excitation, सारे बच्चे फास्ट लिखेंगे, in these semiconductor due to the thermal excitation, मतलब हीट अप करोगे एक्साइट हो जाते हैं, due to thermal excitation the electron moves from the, कहाँ से कहाँ मूव करना चाहिए किसी भी इलेक्ट्रॉन को फिर अगर तुमने उसको एक्साइट कर दिया तो, अभी बताया मैंने बैंड कहाँ से कहाँ करना चाहिए सेमीकंडक्टर में।
वैलेंस से conduction.
Balance से conduction.
Very good Kriti, very good, very good.
Valence से conductor.
So the electron move from, electrons भी हो सकते हैं ना बहुत सारे, तो electrons move from, move from valence band to conduction band, valence band to conduction band. अब एक बात बताओ कृति, अब अगर इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में चला गया मान लो, तो कंडक्टिविटी आएगी। अब तो वैलेंस बैंड में कौन रह गया, मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले,
प्रोटॉन.
हाँ, और उस प्रोटॉन को क्या नाम बताया, वेरी गुड, शाबाश, ये दिखा दिया कृति ने कि मैं एकदम मतलब ठीक है।
Holes.
तो ये सारे बच्चे लिख लेंगे। तो क्या लिखा था तुमने, मैं भूल गया। The electrons move from valence band to conduction band leaving behind, leaving behind, Shreya नहीं, leaving behind a vacancy, okay, leaving behind a vacancy in the valence band, leaving behind a vacancy in the valence band is called hole.
is called hole. तो इसका मतलब अब तुम्हें कितनी चीज दिख रही है, फिर होल कहां पे दिख रहा है? वैलेंस बैंड में। और Electron अब तुम्हें कहां दिखेंगे?
Valence band. Conduction band.
ठीक है, अब देखो इलेक्ट्रॉन के पास नेगेटिव चीज होती है, मान लो मैं नेगेटिव हूँ, ठीक है, नेगेटिव नेगेटिव मार्केट में नेगेटिव चलता है, नेगेटिव, ये किसका डायलॉग है कोई बता सकता है?
Conduction band.
कुछ नहीं पता हमें, हमें तो सिर्फ पढ़ाई करते हैं। रॉक स्टार,
कौन कौन सी मूवीज देखते हो सर?
रॉक स्टार मूवी में जब वो आता है रिहा होके, कहता नहीं है वो नेगेटिव नेगेटिव मार्केट में नेगेटिव, चलो छोड़ो कोई बात नहीं। तो ये हमारे पास क्या हुआ, तो जॉर्डन जब होता है, जॉर्डन का शो हो रहा होता है, साडा हक, चलो छोड़ो तुम सब नहीं कहाँ से कहाँ से आप, ठीक है। तो ये हमारे पास इलेक्ट्रॉन जो है वो वैलेंस बॉन्ड, वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में चला गया, ठीक है, तो वहां पे होल हो गया। और तुम क्या बोल रही हो, मैं कौन सा मूवी देखता हूँ, तुम सब तो बोल देते हो नदिया के पार, देशद्रोही, अखंड, ठीक है जो भी, चलो ठीक है छोड़ो ये सब। हाँ तो ये हमारे <laughs> ठीक है, तो ये हमारे पास है, आ, होल हो गया है अब, आ, वैलेंस बैंड में, और कंडक्शन बैंड में मेरे पास क्या आ चुका है, इलेक्ट्रॉन।
देशद्रोही देखते हैं सर रोज।
तो नीचे कौन सा चार्ज आ जाएगा, अगर मैं नेगेटिव हूँ, हाँ मैं ये बोल रहा था, देखो मुद्दे से कैसे भटक जाते हैं। अगर मैं नेगेटिव हूँ तो अगर मैं नेगेटिव, अ, कहीं और चला गया, मैं मान लो अगर मैं नेगेटिव हूँ तो मैं कहीं और चला गया नेगेटिव, तो अब तो फाइनली मेरी, मान लो मेरी बॉडी में नेगेटिविटी है, अगर मैं नेगेटिविटी किसी और को दे दूं तो मैं खुद क्या हो जाऊंगा, पॉजिटिव हो जाऊंगा ना,
पॉजिटिव।
पॉजिटिव.
वही वाली बात है। तो वैलेंस बैंड कैसा हो जाता है फिर लास्ट में, पॉजिटिव, और कंडक्शन बैंड कैसा हो जाता है, नेगेटिव,
Negative.
Negative.
क्योंकि नेगेटिव वहां पे पहुंच चुके हैं। तो सारे बच्चे एक बार लिख लेंगे, आ, तो सारे बच्चे लिख लें, the number of electrons in the conduction band, क्योंकि जितना जाएगा उतना ही पॉजिटिव चला जाएगा। So the number of electrons in the conduction band is equal to the number of holes in the valence band. भाई पांच इलेक्ट्रॉन गए तो पांच इलेक्ट्रॉन ऊपर गए तो पांच नेगेटिव ऊपर और पांच पॉजिटिव नीचे, राइट। तो ये इक्वली तो रहेगा। ये है एकदम क्लियर सा टॉपिक, इंट्रिंसिक, प्योर, एकदम प्योर टाइप सेमीकंडक्टर, जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये प्योर टाइप सेमीकंडक्टर कहे जाते हैं। तो सारे बच्चे लिख लें, the number of electrons should be equal to number of holes, ठीक है, इसी को चार्ज कैरियर बोलते हैं। और ये इंट्रिंसिक का मतलब है pure type, there is no impurity in that, pure type. अब आते हैं प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है, जिसका नाम है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो अब एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब क्या होना चाहिए? अच्छा एक सेकेंड, इसको एक्सट्रिंसिक से आने से पहले मैं तुम्हें एक चीज बताना चाहता हूँ। करंट हमारे पास जो आता है ना, वो दोनों की वजह से आता है, इलेक्ट्रॉन की वजह से भी आता है। अभी हम वो पूरा फिनोमेना पढ़ेंगे, अभी चिंता करने की बात नहीं है। तो करंट जो बनता है टोटल, वो दोनों की वजह से बनता है, इलेक्ट्रॉन की वजह से भी और होल की वजह से भी। तो दोनों के दोनों इक्वल हैं। तो अगर अब तुमसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि टोटल करंट कितना आया, तो तुम क्या बोलोगे, टोटल करंट कितना हो जाएगा फिर?
तो एक तो करंट आया किसकी वजह से, बोलो,
Electrons.
Electron.
और एक क्या आया मेरे पास,
Holes.
Hole की वजह से।
होल्स की वजह से, ठीक है। ऐसा क्यों? देखो भाई, मान लो अगर मैंने इसको किसी, अ, मतलब बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, तो अगर मैंने किसी बैटरी से इसको ना इस तरीके से समझो, मान लो जैसे एक बैटरी है, सभी ध्यान सुनना, ये, ये क्या है मेरे पास, वैलेंस बैंड, ये है कंडक्शन बैंड, और मैंने यहाँ पे एक बैटरी की पॉजिटिव साइड से कनेक्ट कर दिया, सपोज कर लो, ये मान लो नेगेटिव से कनेक्ट कर दिया, ऐसे मान लो ये नेगेटिव है, तो अब नेगेटिव से नेगेटिव इलेक्ट्रॉन रिपल्शन खाएँगे, अट्रैक्शन खाएँगे,
Repulsion.
तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कहाँ चला गया, ऊपर, रिपल्शन की वजह से ऊपर चला गया, ठीक है। और जो होल है वो होल क्या हो जाएगा, होल तो प-, तो पॉजिटिव से नेगेटिव अट्रैक्ट करेगा या रिपल करेगा, तो इसका
Positive. Attract.
अट्रैक्ट।
मतलब होल भी इधर आना चाहते हैं, राइट, होल इधर आना चाहते हैं, भी क्यों लगाया, होल इधर आना चाहते हैं, और इलेक्ट्रॉन ऊपर जा रहे हैं। अब तुम्हें पता है इलेक्ट्रॉन का अपोजिट क्या होता है, इलेक्ट्रॉन अगर इधर जा रहा है तो करंट किधर आता है,
उल्टा.
Opposite direct.
उल्टा।
ऑपोजिट.
तो इसका मतलब इस इलेक्ट्रॉन की वजह से भी करंट इधर आ रहा है, और ये प्रोटॉन थे पॉजिटिव, और इसकी वजह से तो करंट इधर ही आ रहा है, तो दोनों करंट एडअप हुए या नहीं हुए, सोचो सोचो।
Yes, sir.
इलेक्ट्रॉन ऐसे गए तो करंट हमेशा अपोजिट आता है, और अगर पॉजिटिव ऐसे आ रहा है तो करंट तो उसी डायरेक्शन में होता है ना, बताया था मैंने, तो दो करंट ऐड हो गए। तो इसलिए ये मेरे पास क्या बना प्यारे प्यारे बच्चों, I is equal to I E plus का आई एच, मतलब इलेक्ट्रॉन और होल दोनों की वजह से करंट आया इंट्रिंसिक के अंदर। तरफदार तुम्हें समझ में आ रहा है ये सब क्या हो रहा है?
Yes sir.
ठीक है, वेरी गुड। तो ध्यान, अभी ना इसके अंदर मैं बहुत सारी चीजें समझाऊँगा, जैसे कि यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन भी चीज आएगी, एक पोटेंशियल बैरियर भी आएगा, ठीक है, वो सब चीजें हम करेंगे। अभी बस हमने एक बेसिक आइडिया लिया है, ठीक है, तो अभी ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अब आते हैं हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के ऊपर। तो एक्सट्रिंसिक मैंने क्या बताया था, इसके अंदर क्या होता है, इंप्योरिटी होती है।
इम्प्योर।
Impurities.
अब ये इंप्योरिटीज होती है तो इसको एडिंग ऑफ इंप्योरिटी, इसी को हम बोलते हैं डोपिंग। डोपिंग, ये डोपिंग वो नहीं है कि तुम्हारा डोपिंग टेस्ट होगा बेटा, हमें सब पता है तुमने क्या किया था, वो एथलीट का होता है। एथलीट क्या करते हैं, अपनी परफॉर्मेंस एनहांस करने के लिए कुछ ले लेते हैं अच्छा सा, ठीक है, अर्नब गोस्वामी तुमने देखा होगा, ठीक है। तो ये जो हमारे पास इस तरीके से वो ले लेते हैं, तो उनका डोपिंग टेस्ट किया जाता है कि तुम्हारी ब्लड में कुछ है तो नहीं कि जिससे तुम्हारी परफॉर्मेंस, और उसका तुम चैनल देख लो, मुझे लगता है ज्यादा वो ही करता है कुछ ना कुछ। इतनी एनर्जी भाई साहब, इतनी एनर्जी कि अगर मेरे घर में अभी शांति चल रही है ना, और अगर मैं एक घंटे देख लूँ तो भाई साहब एकदम फुल एंटरटेन हो जाता है, एकदम पूरे घर में आवाज गूंजती है, ऐसा चल रहा है कि बिल्कुल बहुत सारे लोग रह रहे हैं, सब लोग चिल्ला रहे हैं, ऐसा लगता है, ठीक है। और उसके सारे वो जो हैं जितने भी हैं कैमरे वाले, जितने भी कैमरा पर्सन और जितने भी हैं, वो सब उसी के जैसे हैं यार, मतलब हद होती है यार। चलो ठीक है, अब क्या बोला है किसी को, ठीक है।
<laughs> सभी चिल्लाते हैं।
और वो खुद ही बोलते हैं, सब चिल्लाते हैं यार उसके चैनल पे, सब के सब, पता नहीं उसने क्या बोल रखा है कि दहाड़ो, शेर की तरह दहाड़ो, और सब दहाड़ते रहते हैं। दीपिका आगे जा रही थी, कह रही दीपिका दीपिका क्या ड्रग लेती है, इतनी जोर से बताओ, वो भाई कहीं जा रही है भाई, कैसी बातें कर रहे हो तुम लोग, ऐसे किसी को रास्ते में ऐसे बोलते हैं, कोई किसी को रास्ते में कुछ भी बोलते, ओए क्या आप ये, ऐसा थोड़ी होता है भाई। मान लो अतुल है, अतुल कहीं जा रहा है और कोई कोई अतुल क्या है, तो अतुल क्या कहेगा बताओ, और ये अपने घर वालों के साथ जा रहा है तो, तो एकदम जिंदगी नहीं उजड़ जाएगी बताओ। पर अब क्या करें, नॉनसेंस लोग हैं। ठीक है, आ जाते हैं।
एक्सट्रिंसिक का मतलब सारे बच्चे लिख लें। तो एक्सट्रिंसिक में हमें क्या करना है, लिखो the addition of impurity, the addition of impurity, the addition of impurity in the semiconductors is called doping, is called doping, and such materials are called, and the adding of impurity in semiconductor is called doping, and such materials are called doped semiconductor, doped semiconductor. तो देखो इंप्योरिटी से ना चीजें कंडक्टिविटी इंक्रीज होती है, ठीक है। तो जैसे मैं इसको थोड़ा एग्जांपल से मैं समझना, जैसे मान लो अभी एक ही है तो उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है करवाने के लिए, लेकिन अगर उसने दो तीन इलेक्ट्रॉन कहीं ना कहीं से ले लिए तो चार्ज बढ़ जाता है ऐसे। जैसे मान लो श्रेया के बहुत सारे दोस्त हैं, श्रेया ने एक बार कॉल किया, हेलो तरफदार, तरफदार ने कहा I am fine, I am super fine से, तो, तो श्रेया ने बोला आई नीड वन लाख रुपीज, ठीक है। तो तरफदार ने कहा ठीक है, तो उसने तुरंत ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। लेकिन उन्होंने बोला कि लेकिन ये लोन है, ऐसा नहीं कि फ्री फंड में, तो कृति से लेती थी, कृति नहीं मांगती थी, लेकिन ऐसा मेरे साथ नहीं है, ठीक है। वो एकदम तरफदार एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है, ऑफ कोर्स, ठीक है। फिर श्रेया ने दीक्षा को कॉल किया, फिर दीक्षा ने भी इससे पैसे मांगे कि टेन करोड़, ठीक है। फिर कृति को कॉल किया, कृति का एक करोड़, ठीक है। तो सबने खूब पैसे लिए। तो लेन देन जो हो रही है हमारे पास यहाँ पे, तो इसकी वजह से इसके कनेक्शन और इसका जो नेटवर्क है काफी स्ट्रॉन्ग माना जाएगा। तो इससे कंडक्टिविटी काफी अच्छी मानी जाएगी, क्योंकि हर किसी के साथ ऐसे लोन वाला हिसाब चल रहा है, ठीक है। दोस्तों में, तुम्हें कॉलेजों में बहुत मिलेंगे ऐसे दोस्त, तो जो तुम्हें पैसों के लिए बहुत बोलेंगे। अगर तुम्हारे दोस्त होंगे ना, कुछ लोग होते हैं ऐसे कि भाई, अ, सौ रुपए दे दे, पाँच सौ रुपए दे दे, भाई ये कर दे, भाई वो कर दे, तो ऐसे बहुत लोग कॉलेजों के अंदर मिलते हैं, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं एडिशन ऑफ इम्प्योरिटी, ठीक है, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, मतलब इसे, इसे प्योर नहीं बोलते, इसे इम्प्योर बोलते हैं। और इम्प्योर होना कोई बुरी बात नहीं है, कहीं उल्टे सीधे सेंस में ले रहे हो। तो सारे बच्चे लिख लें द कंडक्ट। तो इसे हमने क्यों, क्यों, क्यों ऐड करवाया, क्या चीज करवाने के लिए हमने इम्प्योरिटी क्यों ऐड करवाई? Very good Kriti, very good, शाबाश।
Conductivity ज्यादा है।
तो सारे बच्चे लिखें the conductivity of a semiconductor, the conductivity of a semiconductor can be improved, the conductivity of a semiconductor can be improved by adding a, by adding a suitable impurity, by adding a suitable impurity By adding a suitable impurity in a specific amount, in specific amount, and it is called extrinsic semiconductor, and it is called intrinsic semiconductor. ठीक है भाई। अब sir, oh sorry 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 sorry, my bad, it is called extrinsic semiconductor.
Extrinsic sir.
ठीक है, अब देखो तुम लोग ना जैसे पीरियोडिक टेबल तुमने पढ़ रखी है, तो देखो एक होता है थर्टीन ग्रुप, एक होता है फोर्टीन ग्रुप, एक होता है फिफ्टीन ग्रुप। अब जरा बताना यहाँ पे बीच के इलेक्ट्रॉन कौन रखता है? थर्टीन ग्रुप, फोर्टीन ग्रुप या फिफ्टीन ग्रुप? बीच बाज के इलेक्ट्रॉन।
15.
अच्छा नहीं भाई, देखो ना इस तरीके से समझो, जैसे कि, अ, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, sixteen, seventeen, eighteen तक रखो, तो यहाँ पे जैसे कार्बन, कार्बन एक तरह से चार रखता है ना वैलेंसी, वो दे भी सकता है और लूज भी कर सकता है, तो वो किस ग्रुप में है जरा बताओ?
तो बीच
Fourteen.
14.
फोर्टीन में है ना, तो इसलिए इस, जो मेरे पास ये फोर्टीन वाला है ना, ये सेमीकंडक्टर वाला ग्रुप है, ठीक है, जहाँ पे जर-, जैसे तुमने पढ़ा होगा फोर्टीन ग्रुप का नाम याद है किसी को? Carbon, silicon, germanium, tin, lead आया था शायद इलेवेंथ क्लास में, अभी तो फिफ्टीन से स्टार्ट हुआ है ना। तो कार्बन, सिलिकॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, तो ये जर्मेनियम एक सेमीकंडक्टर है, ठीक है, प्योर टाइप है ये। अब मुझे एक बात बताओ, देखना सारे बच्चे, थर्टीन के पास इलेक्ट्रॉन कमी है, मतलब थर्टीन वाले गरीब हैं, ठीक है, ये शायद मैंने पहले भी समझा रखा है, तो थोड़ा मुझे याद आ रहा है। और फिफ्टीन वाले अमीर हैं, और ये मिडिल क्लास है, ये जो लड़की है ये मिडिल क्लास वाली लड़की है, ठीक है, ये जर्मेनियम फोर्टीन ग्रुप वाली। अच्छा अब मुझे एक बात बताओ, मान लो इस, जब इसकी शादी हुई तो इसकी शादी ना किसी गरीब उससे हो गई, अनफॉर्चुनेटली मान लो, ठीक है, गरीब घर से इसकी शादी हो गई, तो अब जब ये इसकी शादी हो जाएगी तो फाइनली मुझे एक बात बताओ, तो ये ओवरऑल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट माना जाएगा? भाई शादी हो गई तो ये तो मैं तो मिडिल क्लास हूँ, तो गरीब है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है, जो हस्बैंड होता है वही फिर वो भी वाइफ भी होती है, तो इसलिए अब तो ये क्या माना जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या फिर इलेक्ट्रॉन, अरे मान लो, मान लो, मान लो, शट अप, तो ये मेरे पास इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है या इलेक्ट्रॉन रिच है?
जरूरी नहीं है, मतलब
Deficient.
डेफिशिएंट।
डेफिशिएंट माना जाएगा, क्योंकि शादी किससे हुई है? डेफिशिएंट वाले से। तो ये जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट वाला सेमीकंडक्टर बना अब, ठीक है, इसको हम बोलते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है। वो बस एक स्टोरी है जानबूझ के, I know that आजकल महिला सशक्तिकरण हो रहा है, वो अच्छी बात है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट का मतलब क्या होता है? पी टाइप सेमीकंडक्टर। किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर? पी टाइप का मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बहुत कमी है यहाँ पे, लेकिन चार्ज तो आया भाई, हमें तो चार्ज से मतलब है। चार्ज तो कैसे भी आ सकता है, तीन ले लो या तीन दे दो, दे दोगे तो, तो पॉजिटिव चार्ज, ले लोगे तो नेगेटिव चार्ज। अब मान लो एक और लड़की थी यहाँ पे फोर्टीन वाले ग्रुप में, उन्हें सोचा कि यार मेरी बहन की तो गरीब हो गई, मैं नहीं करूँगी इस घर से शादी थर्टीन वाले ग्रुप से। उन्हें सोचा कि ना फिफ्टीन को ट्राई किया जाए, तो मतलब ट्राई मतलब फाइनली शादी हो गई, ट्राई थोड़ी होता है, तो इसलिए इसने किससे शादी कर ली अपने फिफ्टीन ग्रुप से, ठीक है। तो जब फिफ्टीन ग्रुप शादी कर ली, लेकिन फिफ्टीन वाला रिच था, ठीक है, बड़ा होगा ना, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, चली तो रही है अभी, ठीक है। तो इसने 15 ग्रुप वाले से करा, तो अब ये मिडिल क्लास और रिच, तो ओवरऑल क्या हो गया, रिच, ठीक है। तो अब जब ये पूरा रिच वाला बन गया, इलेक्ट्रॉन की रिचनेस आ गई, मतलब नेगेटिव इलेक्ट्रॉन काफी आ गए, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन रिच। और इलेक्ट्रॉन रिच को हम क्या बोलते हैं, एन टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है भाई। तो इसका मतलब when 14 group elements are doped, are doped with the, doped बोलते हैं, डोप्ड जो भी है, ठीक है, doped with the 13 group, then it becomes, uh, p type semiconductor, uh, yeah, it forms p type semiconductor. But when 14 group element are doped with the doped, doped, ठीक है, with the 15 group, it forms the, uh, n type semiconductor, ठीक है भाई। किसी को भी कोई डाउट है क्या प्यारे प्यारे बच्चों?
No sir.
ठीक है, तो देखो अभी ना ए, ए, ऐसे ही एक स्टेटमेंट भी आ जाती है कि when you have some element and you in your element you are doping it with tetravalent impurity, tetra, sorry, sorry, trivalent, trivalent, tetra तो ये खुद है ना, ट्राइवेलेंट impurity। तो ट्राइवेलेंट का मतलब क्या है, देखो इसकी वैलेंसी तीन ही तो है, एल्यूमिनियम की ये 13 ग्रुप में 30 एल्यूमिनियम होता है, एल्यूमिनियम गैलियम इंडियम थैलियम, याद है ना, boron aluminium gallium indium Thallium.
Yes sir.
तो जितने भी एलिमेंट है इनकी वैलेंसी तीन है, तो अगर तुम तीन की वैलेंसी के साथ मिक्स करवा दोगे, डूप्ड करवा दोगे, मिक्स करवा दोगे, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ही तो बनेगा। तो टेट्रावेलेंट, सॉरी टेट्रा बार बार आ रहा है, ट्राईवेलेंट इंप्योरिटी से क्या बनता है, ट्राईवेलेंट इंप्योरिटी से P type बनता है, और पेंटावेलेंट इंप्योरिटी से
P type.
N type.
N type.
N type, pentavalent. अच्छा इसमें ये मत समझना कि ये गंदा है, कभी भी कोई ये ना समझे कि पी टाइप गंदा होता है या एन टाइप अच्छा होता है, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है भाई, लाइफ जैसी है वैसी ही हमें बेसिकली मेन बात होती है कि एंजॉय कितना कोई कर रहा है, तो मेन एंजॉय से है, ऐसा गरीब वरीब नहीं देखा जाता है, ठीक है। तो पी टाइप की भी अपने आप में एक अलग अहमियत है, ठीक है, और एन टाइप की अपने आप में अलग है। कुछ बदतमीज उल्टा उल्टा सा सोच रहा है, मतलब यहाँ पे दोनों का ही अपना अपना एक अलग वो है, ठीक है, बदतमीज। तो ये पी टाइप अपना अलग इसकी वैल्यू है और एन टाइप इसकी अलग वैल्यू है, दोनों का ही यूज है। अगर पी टाइप ही नहीं होंगे तो सरकार कैसे चलेंगी? ये जितनी भी स्कीम आती है सब मिडिल क्लास के लिए तो आती है, तो सब अमीर हो जाएँगे तो फिर सरकारी कोई सुनेगा नहीं, भागा ऐसे, तो इसीलिए, ठीक है भाई। तो किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर?
No sir.
अब एक चीज याद रखना, जब भी मैं बात करता हूँ एन टाइप सेमीकंडक्टर की, एन टाइप, तो एन टाइप के अंदर क्या चीज ज्यादा होते हैं, इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं होल से। तो इस, इसका मतलब एन टाइप के अंदर number of electron should be higher than number of holes. तो भाई पी टाइप में क्या ज्यादा हो जाएँगे फिर?
Holes.
Whole ज्यादा हो जाएँगे।
तो क्योंकि, क्योंकि वहाँ पे क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो है ही नहीं, तो यहाँ पे फिर पी टाइप के अंदर क्या बोलोगे, number of holes, holes should be, एक तो नहीं, मेरी लैंग्वेज ऐसी हो गई है, number of holes should be higher than number of electrons, ठीक है।
कॉन्शियस कर देते हैं कुछ बच्चे, ठीक है। तो यहाँ तक किसी को भी कोई डाउट तो नहीं है भाई?
सर तभी तो कैमरा बंद रखते हैं।
हाँ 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 बिल्कुल, ठीक है। तो देखो भाई अब यहाँ पे मैं, मैं एक बार दिखा देता हूँ, अगर मान लो तुम्हारे पास कोई भी सेमीकंडक्टर, ठीक है, प्रॉपर एक अरेंजमेंट है, तो इसके अंदर तुम्हें एक पॉजिटिव चार्ज पक्का मिल जाएगा, क्योंकि बेचारे गरीब हैं, इलेक्ट्रॉन दे चुके हैं अपना, हम तो इलेक्ट्रॉन दे चुके सनम, ठीक है, मतलब सनम नहीं, अ, किसी और को, ठीक है। तो हम इलेक्ट्रॉन दे चुके हैं तो ये पॉजिटिव, और हम इलेक्ट्रॉन ले चुके हैं सनम, तो ये है मेरे पास एन टाइप, तो यहाँ पे तुम्हें नेगेटिव चार्ज दिखेगा, ठीक है। कुछ लोग खुश हो रहे हैं कि वही तो मेरी टाइप की मूवी है, ठीक है। तो ये पॉजिटिव की वजह से हो गया मेरे पास, आ, मतलब पी टाइप, और इलेक्ट्रॉन की वजह से हो गया नेगेटिव चार्ज, ये हो गया एन टाइप। किसी को भी कोई डाउट है पी टाइप और एन टाइप के अंदर प्यारे प्यारे बच्चों?
नो सर।
ठीक है। तो क्या यहाँ पे N E is equal to N H कोई लिख सकता है एक्सट्रिंसिक वाले में? मतलब ही नहीं बनता।
नहीं सर।
एक्सट्रिंसिक में इंप्योरिटी होती है तो इंट्रिंसिक में, एक्सट्रिंसिक के अंदर, अ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ होल बराबर हो ही नहीं सकते, ठीक है। तो इस चीज का भी तुम लोगों को खास ध्यान रखना है। अब ना एक फॉर्मूला आ रहा है, और वो फॉर्मूला क्या होता है, वो आता है नंबर डेंसिटी के ऊपर, ठीक है। तो चाहे तुम्हारे पास पी टाइप हो चाहे तुम्हारे पास एन टाइप हो, तो एक मेरे पास होता है number density of charge carrier. तो number density of charge carrier को हम एन आई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये मेरे पास एक रिलेशन है, ऑल्दो डेरिवेशन आती नहीं है। तो number charge density is equal to N I square is equal to N E into में एन एच, पहला formula, derivation is not in your syllabus. तो ये एन आई क्या है, तो इसको हम क्या क्या बोल रहे हैं, ये the number density of charge carriers. लग नहीं रहा वैसे फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि पता नहीं एक केजी क्लास का एक सब्जेक्ट आ गया है कि आओ चलो बच्चों पहले पहला टॉपिक पढ़े, ठीक है। बहुत ईजी है ना, एकदम theoretical. So the number density of charge carrier it should be equal to N I square is equal to N E into में एन एच। किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर प्यारे प्यारे बच्चों?
No sir.
No sir.
ठीक है, तो यहाँ तक तो था हमारे पास, ये थोड़ा सा, आ, मतलब थियोरेटिकल पोर्शन इसे बोल सकते हो। तो यहाँ तक ये हमारे पास था थियोरेटिकल पोर्शन। अब इसके बाद ना थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल पोर्शन स्टार्ट होगा, जैसे कि डायोड स्टार्ट होंगे, पीएन जंक्शन स्टार्ट होगा, ठीक है, डिप्लीशन लेयर कैसे बनती है, तो इतनी सारी चीजें वो हमारे पास यहाँ पे स्टार्ट होंगी। तो अभी के लिए तुम्हें बस इतना सा याद रखना है, ठीक है भाई। तो किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर तो पूछ सकते हो एवरीबडी। अब तक हमने जितना भी पढ़ा तो उसमें अगर किसी को कोई डाउट है तो यस यू कैन आस्क।
No sir.
तो इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक में मेन डिफरेंस क्या क्या होता है, एग्जाम में आ चुका है क्योंकि, और इस बार तो पूरा टॉपिक ही हट गया है। देखो लास्ट से लास्ट ईयर ना, लास्ट से लास्ट ईयर बहुत सारी चीजें थी, ठीक है, मतलब इतने, इतने ट्रांजिस्टर थे, इतने सारा स्विच था, एलसी ऑसिलेशन था, तो लास्ट ईयर फिर वो पोर्शन कट गया, बहुत खुशी की लहर आई बच्चों में, अरे वाह ट्रांजिस्टर कट गया, ट्रांजिस्टर कट गया। इस साल और भी अच्छी बात है, इस साल तुम्हारा पूरा का पूरा वो ही कट चुका है, मतलब आधे से ज्यादा पोर्शन पूरा कट ही चुका है, मतलब जीनर डायोड कट गया और जितने भी ट्रांजिस्टर हैं सब कट चुके हैं, तो बस छोटा सा टॉपिक बचे हुए हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो इंट्रिंसिक एक पीओ टाइप सेमीकंडक्टर होता है जिसमें टेट्रावेलेंट क्रिस्टल होते हैं, राइट। टेट्रा मतलब 14 ग्रुप वाले ना, अगर 14 ग्रुप वाला अपने आप में एक प्योर है तो उसकी वैलेंसी कितनी होगी, 4 ही तो होगी, वो किसी से भी कंबाइन नहीं कर रहा, तो वो क्या है, टेट्रावेलेंट क्रिस्टल है।
Yes sir.
लेकिन एक्सट्रिंसिक में क्या होगा, वो टेट्रावेलेंट किसके साथ जुड़ सकता है, ट्राईवेलेंट के साथ या फिर पेंटा के साथ जुड़ सकता है, ठीक है।
Tri और पेंटा।
अच्छा, इंट्रिंसिक की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज्यादा होगी लो, या लो होगी? लो होती है। मैंने बताया ना, डोपिंग जब करते हैं तो कनेक्शन अच्छे बनते हैं, जब तुम बात ही नहीं करोगे तो कनेक्शन कहाँ से अच्छे बनेंगे? शायद तो चुपचाप रहते हैं, कुछ बच्चे हैं यहाँ पे जो अपने आप से मतलब रखते हैं, हम तो नहीं करेंगे बात, हम अपने आप से बहुत खुश हैं, ठीक है। We are in a family and we don't care about the friends, there is no place, there is no space in my heart, ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। कोई तो सिर्फ एक के लिए जगह है, वो, वो जब देखा जाएगा बाद में होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। तो हाँ, बेस्ट फ्रेंड की बात कर रहा हूँ, मतलब जो ऐसे बन जाते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी लो होती है किसकी, इंट्रिंसिक की, लेकिन एक्सट्रिंसिक की हाई होती है। कोई रीजन बता सकता है क्यों हाई होती है?
डोपिंग की वजह से।
Because of the doping, very good, शाबाश मेरी प्यारी बच्ची, ठीक है। तो भाई ये सब चीजें हैं। और एन टाइप पी टाइप के बीच में भी तुम्हें, आ, करके डिफरेंस आ जाता है कभी। एन टाइप में वही 13 ग्रुप वाले, मतलब एन टाइप में 15 ग्रुप के साथ करते हैं और इसमें, ठीक है भाई, बहुत सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्लास में ये वाला चैप्टर भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं केमिस्ट्री क्लास में, ठीक है। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।